आज का पंजांग आज का दिशा शूल, दक्षण दिशा की तरफ रहेगा, तो फिलाल के लिए दक्षण दिशा की और यात्रा टाल दें, तो चलिए जानते हैं आज के महाउपाई के बारे में, आज का महाउपाई है, आज के दिन नहाने के पानी में हल्दी डालकर स्नान करें, गुरु दोष दूर होगा तो चलिए फ्रेंज अब बात करते हैं राशी फल की राशी फल में सबसे पहले राशी है मेश यानी एरीज मेश राशी वालों व्यापारी वर्ग के लोगों के लिए दिन मुनाफ़ा कमाने वाला रहेगा आपके आर्थिक स्तिती पहले से मजबूत होगी परिव शेतर में व्यस्तता अधिक रहेगी व्यावसाइक योजनाओ को गदी मिलेगी प्रेम संबंधों की बात करें पार्टनर से अपनी मन की बात शेयर करेंगे मितुन राशिवालों आपके दिन की शिरुवात बेहत सुखत रहेगी काफी समय से रखवा हुआ काम आज संपन हो सकता है युवा वर्ग रोजगार को लेकर चिंदित नजर आएंगे परिवार के साथ व्यतीत किया हर पल आपको आनन देगा करक राशिवालों आज घर की सुक्स्तुविदा संबंधी चीजों पर खर्च हो सकता है आर्थिक स्तिती बिगड़ सकती है सोच समझ कर धन का निवेश करें विद्यारतियों को पढ़ाई पर ध्यान देने की ज़रुद है कन्या राशिवालों कुछ लोग स्वार्थ की भावना से आपको नुकसान पहुचा सकते हैं जितना हो सके अपनी योजनाओं को किसी से साजाना करें वरकिंग महिलाएं घर की जिम्मेदारियों कुने भाने में सक्षम रहेंगी स्टुडिंस के लिए दिन अच्छा रहेग इस राशिके बुज़ूर्गों को कंधे का दर्थ हो सकता है तुला राशिवालों आज का दिन शांदार रहेगा बिजनेस संबंधित निवेश करना आपके लिए उत्तम रहेगा सरकारी जौब कर रहे जातकों के आमदनी में बढ़ोतरी हो सकती है परिवार में खुशी का महल रहेगा रिच्चिक राशिवालों किसी अनुभवी व्यक्ति के मार्क दर्शन से कई मुश्किलों का निवारण होगा युवाओं को रोजगार के बहतरीन अफसर प्राप्त होंगे खर के कुछ खर्चों पर कंट्रोल रखे तो बहतर होगा जीवन साथी की कही कुछ ब रवा के योग हैं मकर राशिवालों आज आर्थिक लेंदेन के कामों से सतर्क रहने की जरुवत है कारिक्षेत्र में वाद विवाद करने से बचे आपके घर पर कोई शादी का प्रस्ताव आ सकता है चात्र पढ़ाई के साथ साथ अपने खेलने कूदने पर भी ध्यान दे कुम राशिवालों आपके लिए दिन सामाने रहने वाला है व्यापार में किसी काम को पूरा करने में सफल रहेंगे वैवाहिक जीवन में आ रहे उतार चड़ाव से रिष्टों में तनाव बना रहेगा बच्चों के करियर की चिंता रहेगी मीन राशिवालों नए काम को शुरू करने के लिए आज का दिन पहतर है काम के प्रती अपना डेडिकेशन बनाए रखे विध्यारतियों के लिए समय सामाने रहेगा घर में सुख शांति का माहौल बना रहेगा इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई व वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद